दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी खास वीडियो में। दोस्तों पिछली वीडियो मैंने बनाई थी कि मोल भाव वाली दुकान में और fix Rate वाली दुकान में बेस्ट शॉप कौन सी होती है। तो आज इसी टॉपिक को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए बहुत सारे आपके कमेंट्स आए थे कि सर ये तो आपने बहुत अच्छी वीडियो बनाई, मगर आप हमें एक टॉपिक और इसी के ऊपर थोड़ा सा ऐड करके बता दीजिए कि यदि हम fix Rate की shop करते हैं तो उसमें हम अपना Rate अपने product के ऊपर कैसे fix करें जिससे कि customer को ज़्यादा भी ना लगे और हमारा मुनाफा भी निकल जाए और, और हमारा ज़्यादा टाइम बर्बाद भी ना हो। तो दोस्तों आज ये वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर होने वाली है कि यदि आपकी दुकान fix Rate की है, fix Price की है, तो आप अपने product के ऊपर कितना प्राइस fix रखें, उसमें क्या परसेंटेज होनी चाहिए और इसका ध्यान कैसे रखना पड़ता है। और साथ में मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि ग्राहक को कैसे समझाएं कि fix Price वाली जो दुकान है मोल भाव वाली दुकान से बेस्ट होती है। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं प्रहलाद सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Tejas vlog। दोस्तों शुक्रवार को मैं वीडियो नहीं ला पाया क्योंकि मेरी आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कि मेरी तबीयत ख़राब थी, मगर आज मंडे है। मैंने आप लोगों से वादा कर रखा था कि एक सप्ताह में दो बार वीडियो अपलोड करता हूं मैं, सोमवार की शाम या शुक्रवार को, मगर शुक्रवार में नहीं आ पाई, इसलिए आज सोमवार में आनी बहुत ज़रूरी है। आज टॉपिक आप थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे, तो मैं आपको बता देता हूं, यदि आपकी fix shop है, fix Price की shop है, तो आपको Rate किस तरीके से set करना है जिससे कि customer को ज़्यादा ना लगे और customer यदि दूसरे की दुकान पर जाता है आपकी दुकान को छोड़ करके तो किस तरीके से वो वापसी आ सकता है। इस तरह का मार्जिन करके कितना परसेंटेज लेके आप अपने product के ऊपर Rate fix कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इसमें तीन इम्पोर्टेंट बातों पर फोकस करना पड़ेगा। पहली बात, आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जिस मार्केट में आपकी shop है उस मार्केट में जो दूसरे दुकानदार है वो कितना मार्जिन ले रहे हैं, और इसके लिए आपको उनकी दुकानों पर जाना पड़ेगा। या तो आप खुद जाइए और या फिर अपने किसी दोस्त को, किसी रिलेटिव को ख़ास तौर पर वो चीज़ खरीदने के लिए भेजिए जो आपकी दुकान के अंदर हो। जैसे कि अब सर्दियों का समय चल रहा है, हुडीज़, बच्चों की जीन्स, ये इस तरह के बच्चे या बड़ों के सभी के आइटम मिल जाते हैं। तो आपको आइडिया हो जाएगा जो दुकानदार उससे पूरा मोल भाव करने के बाद आखिरी Rate में आपको दे देता है, तो आप अपना एवरेज निकाल सकते हो कि इस मार्केट में इतना मार्जिन ये लोग ले रहे हैं। अब सपोज कीजिए मोल भाव वाली दुकान पे 40% का मार्जिन किसी ने लिया, यानी कि कोई 800 रुपये की आपका product आया और 800 रुपये में मोल भाव वाली दुकान पे जो आपकी मार्केट में है चालीस परसेंट यानी कि 800 प्लस 320 यानी कि 1120 रुपये की कोई चीज़ बेच रहे हैं, वे 1120 की बताएंगे, customer क्या करेगा, तोड़ के उसे 900 रुपये पर ले आएगा। तो आपको ये देखना है कि वो दुकानदार जिस पर आप ग्राहक बनकर गए हैं क्या कितना तोड़ता है। मेरे हिसाब से 40-50 परसेंट बता करके वो 25-30 तक आपको दे देगा। बस यहीं पर आपको फोकस रखना है कि हम कितना मोल भाव करके तुड़वा सकते हैं और जो आखिरी रेट उसने बोला है उस पर फोकस करना है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि कपड़े की readymade garments की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। readymade garments में मार्जिन 20% से लेकर 50, 60, 70% तक भी होता है। जो मोल भाव वाली दुकान है वहाँ पर आपको हमेशा ज़्यादातर लेके 50% से 70%, 80% तक का मोल भाव वाली दुकानों में रेट बताया जाता है। फिर customer उसे तुड़वाता है। दोनों की संतुष्टि करने के लिए customer की भी संतुष्टि होती है और दुकानदार की भी संतुष्टि होती है। तो जो 50, 60, 70% मार्जिन बताया गया है वहाँ पर जोड़ करके वो 30, 35 तक ला करके बेच देते हैं। इस वजह से मुनाफा थोड़ा सा मोल भाव वाली दुकान में ज़्यादा हो जाता है, मगर समय बर्बाद बहुत ज़्यादा होता है। दूसरा पॉइंट की हम बात कर लेते हैं, जब आप ये अपनी मार्केट का पता लगा लोगे कि मार्केट में क्या चल रहा है और कितना मार्जिन पर लोग बाग आपके जो दूसरे कंपटीटर हैं वे बेच रहे हैं। दूसरी बात, आपको product की क्वालिटी पर फोकस करना है। कोई भी लो product fix rate वाली दुकान में ना हो, मीडियम और हाई क्वालिटी ये ही product आपको fix rate दुकान पर होने चाहिए, तभी आपकी दुकान का नाम चल पाएगा। और जिस दुकान का नाम fix rate में चल जाता है ऑटोमेटिकली ही वहाँ पर customer की लाइन लगनी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ये कंप्रोमाइज़ करके चलना पड़ेगा कि लो क्वालिटी आपको लानी नहीं है, क्योंकि fix rate में अच्छी क्वालिटी ही बिकती है, लो क्वालिटी नहीं बिकती। तीसरी इम्पोर्टेंट बात कि आपको जब भी customer से डील करनी है, जब भी ग्राहक आपकी दुकान पर आया और आपने उसको कोई product, सपोज कीजिए मैंने जीन्स और शर्ट दोनों customer को दिखाई और दोनों customer को पसंद आ गई, हमने उसको रेट बताया आठ सौ रुपये का जोड़ा मिलेगा। अब आपने fix rate रखा है, आपने क्या करा, उस पर 25% fix rate कर दिया। आपने तो fix rate कर रखा है कि आठ सौ रुपये में ये है, मगर customer आपके सामने मोल भाव वाला फंस जाता है, तो आपको उसे कैसे डील करना है ये भी आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जब भी customer आता है तो ज़्यादातर मार्केट में मोल भाव वाली दुकान होती है, भले ही आपने fix rate भी लिख रखा हो, तो customer को यहाँ पर डील करने का बहुत ही सरल और सम्मानजनक यहाँ पर व्यवहार होना चाहिए। Fix rate वालों को ये बात खासतौर पर ध्यान रखनी चाहिए कि यदि आपकी दुकान पर fix rate है तो व्यवहार के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, क्योंकि जब customer आता है और आप कहते हो कि आठ सौ रुपये है और customer कहता है कि नहीं मैं तो सात सौ दे दूंगा, तो आपके मुख से एक ही बात निकलेगी, हमारी दुकान का Rate fix है। कुछ ये बात आपको संभल के बोलनी है बस, क्योंकि बहुत सारे दुकानदार क्या होते हैं, फर्स्ट एड हो जाते हैं और उन्हें बोलते हैं कि हमारी दुकान का रेट fix रेट है, आपको लेनी हो लो, नहीं लेनी है मत लो, एक ही दाम है, वो बाकी मर्जी आपकी। तो ये व्यवहार गलत है, इस तरीके से शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना है। तो दोस्तों यहाँ पर बिहेव आपको बहुत ही अच्छा रखना है और समझाना है कि सर हमारी दुकान का रेट fix रेट है और हमने वो रेट यहाँ पर fix कर रखा है, वो मार्जिन अपना fix कर रखा है। यदि दूसरे की दुकान पे आपको कोई product सौ रुपये के मार्जिन से मिल रहा है, यदि दुकानदार मोल भाव करके सौ डेढ़ सौ रुपये भी बचा रहा है, तो आप हमारी दुकान पर कभी भी आओ, एक तो अपना टाइम बचा लोगे और जो आप मोल भाव करके वहाँ पर बहस करके सौ डेढ़ सौ रुपये मार्जिन देकर जाओगे ना, तो वो यहाँ पर हमारी दुकान पर आने के बाद आपको मात्र पचास रुपये के मार्जिन पर आपको हम product दे रहे हैं। इस वजह से हमने fix रेट कर रखा, पूरी मार्केट में ट्राई कर लो, ये हमारी गारंटी है रेट की कि जब भी आप मोल भाव वाली दुकान पे वही product लेकर देखा और हमारी fix रेट वाली दुकान पे वही product लेकर देखो, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस होना चाहिए customer को घेरने के लिए। उसके दिमाग में ये बात चिपका दो कि fix रेट वाली दुकान पर एक नॉर्मल सा मार्जिन लिया जाता है। जब भी आप परसेंटेज की बात करते हो तो दूसरों की दुकानों का परसेंटेज दिखाओ और अपनी दुकानों को रुपयों में कन्वर्ट करो। जैसे कि customer को कहिए कि आप जैसे दूसरों की दुकान पे जाते हैं पचास साठ परसेंट का मार्जिन रख, रखते हैं वे लोग। जैसे कि पाँच सौ रुपये का कोई product है तो साढ़े सात सौ आठ सौ रुपये से नीचे नहीं मिलेगा आपको। पचास सौ रुपये तोड़ करके भी वे लोग चालीस से पचास परसेंट तक का मार्जिन कमा लेते हैं और आप लोग खुश हो जाते हो। लेकिन जो fix रेट वाली दुकान है उस पर चाहे बच्चा आ जाओ, बड़ा आ जाओ, बूढ़ा आ जाओ, अनजान आ जाओ, कोई भी व्यक्ति आ जाओ, सभी को एक ही सामान से एक ही रेट दिया जाता है जो पूरी मार्केट के अंदर आपको कहीं नहीं मिलेगा। हमारा एक नॉर्मल सा मार्जिन है कि आप वहाँ चालीस पचास परसेंट का मार्जिन ले रहे हो, लेकिन हम यहाँ पर मात्र आपसे पचास रुपये का मार्जिन ले रहे हैं एक product पे। हमारा कोई product सात सौ रुपये का आ रहा है तो हम साढ़े सात सौ ले रहे हैं और उस साढ़े सात सौ रुपये में हमारी जीएसटी भी है, हमारा किराया भी है, दुकान का किराया भी है, सब कुछ निकल रहा है। केवल हम आपको सुविधा दे रहे हैं कि आप कहीं और ना जाए, अपना समय बर्बाद ना करें और अच्छा product अच्छी क्वालिटी हमसे ले। तो ये इस तरीके से बात आपको समझानी पड़ेगी। शुरू शुरू में जैसे आपको थोड़ी सी बहुत प्रॉब्लम होने वाली है, मगर जब भी customer की ये बात समझ में आ गई, आपको customer के ऊपर फोकस करना है। यदि दिन में आपने दो customer भी बना लिए तो वे customer रिपीट होंगे। तो सोच कर देखिए, एक महीने में साठ customer बनते हैं और वे साठ customer दूसरों को बताएंगे तो डेली कितना रूटीन आपका बनता चला जाएगा, सेल बढ़ती चली जाएगी। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। तीन पॉइंट मैंने आपको बता दिए, इन बातों पर आपको ध्यान रखना है। और परसेंटेज की रही बात कि अब आपको product के ऊपर कितना परसेंट लेना है, आपने मार्केट में पता कर लिया कि 25 परसेंट, तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट तक वे लोग बेच रहे हैं, तो आपको fix रेट आखिरी करना है आपका। यदि आपकी मार्केट में 25 परसेंट से नीचे कोई नहीं बेच रहा है तो आप उसको तेईस परसेंट का मार्जिन fix कर दीजिए।
ठीक है, तेईस परसेंट का मार्जिन बहुत होता है। यदि एक हज़ार रुपये पे हम तेईस परसेंट लेते हैं तो दो सौ तीस रुपये की बचत होती है। पाँच सौ रुपये पे तेईस परसेंट लेते हैं तो आप लगा करके देखिए एक सौ पैंसठ रुपये की आपको बचत होती है। और एक दिन में यदि आपके दस customer भी आ गए तो सोलह सौ पचास रुपये की आपको बचत हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि मोल भाव वाले जो customer होते हैं वे धीरे-धीरे आपसे हटते चले जाएंगे और जो अच्छे customer हैं वे आप पर आना शुरू हो जाएंगे और वो रूटीन बना लेंगे, क्योंकि आपकी दुकान के ऊपर टाइम बर्बाद नहीं होता, आपकी दुकान के ऊपर क्वालिटी अच्छी होती है, आपकी दुकान के ऊपर बिहेव बहुत अच्छा होता है और आपकी दुकान के ऊपर क्वालिटी के साथ में क्वांटिटी भरपूर मिलती है, वैरायटी भरपूर मिलती है। तो दोस्तों आपको ये चीज़ गौर करनी है कि जो fix rate रखना है ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव के बीच में रखना है। अगर हो सके आपकी अपनी दुकान है तो ट्वेंटी परसेंट कर दीजिए, या ट्वेंटी से भी एक दो परसेंट नीचे कर सकते हैं यदि अपनी दुकान है। यदि आपकी रेंट की दुकान है तो, तो ट्वेंटी प्लस का ही आप Rate रखिएगा, ट्वेंटी परसेंट प्लस। अब उसमें एक प्रॉब्लम आपको और फेस करनी पड़ेगी। सपोज कीजिए आपकी कोई product सौ रुपये का आ रहा है और आपने ट्वेंटी परसेंट रख दिया तो उसका क्या होगा कि एक सौ बीस रुपये में आपको बेचना पड़ेगा, जबकि वही product मार्केट में नॉर्मल सा Rate चला हुआ है कि डेढ़ सौ रुपये का बिक रहा है, क्योंकि पचास परसेंट के मार्जिन से बिक रहा है, ऑटोमेटिक customer को पता है कि इतने का बिक रहा है। तो आपको यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट नहीं करना है, ये बात आपको पता है कि ट्वेंटी परसेंट नहीं करना है। हमें ने दिखा रखा है लोगों को कि हाँ ट्वेंटी परसेंट आपको पता है मार्केट में डेढ़ सौ का बिक रहा है, तो आपको यहाँ पर और दस परसेंट बढ़ा करके ले लेना है, एक सौ तीस रुपये का वो बेचना है, यानी कि तीस परसेंट कर देना है। ये बात आपके अंदर की बात होती है। पाँच सौ रुपये से नीचे आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी ले लोगे तो कोई दिक्कत नहीं, पाँच सौ के ऊपर ट्वेंटी परसेंट रखिए, एक हज़ार के ऊपर आप एक दो परसेंट और घटाना चाहते हैं तो एक दो परसेंट और घटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से fix मार्जिन set किया जाता है। और दोस्तों यदि आप अभी भी कंफ्यूज हो, कुछ जानना चाहते हो तो हमें कमेंट्स करो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं अगला टॉपिक आपके लिए फिर लेकर के आऊँगा आपके कमेंट्स को देखने के बाद कि आप मुझसे क्या जानना चाहते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, सभी तक ये वीडियो पहुँचनी चाहिए। और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोग हमारी वीडियो को इतना प्यार दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत thank you, शुक्रिया, मेहरबानी। बस इसी तरीके से Tejas vlogs चैनल पर आप बने रहिए और बहुत ही जल्द जैसे ही मेरे एक लाख सब्सक्राइबर पूरे हो जाएंगे तो मैं एक आप लोगों के लिए एक मीटिंग रखूंगा जिसमें मैं पर्सनली आप लोगों से मिलूंगा। बस आपसे अनुरोध है कि एक लाख सब्सक्राइबर मेरे पूरे हो जाइए, एक लाख फैमिली मेम्बर मेरे बन जाइए, फिर कहीं पर मीटिंग करते हैं, हम लोग मिलते हैं एक साथ, एक दूसरे के साथ जो आप लोगों की प्रॉब्लम्स है वो शेयर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि भाइयों मैं भी आपके जैसे ही हूँ और जितना मुझे जानकारी होगी उतना हो सकता है आप लोगों को भी जानकारी हो, मगर फिर भी एक दूसरे के शेयर करने से बातें बहुत कुछ उमड़ के आती है। तो आप लोगों से अनुरोध है कि एक लाख सब्सक्राइबर, एक लाख फैमिली मेम्बर होने के बाद मैं इस तरह का ऑप्शन ज़रूर निकालूंगा कि मैं पर्सनली आप लोगों से कहीं मीट करूं। तो तब तक के लिए धन्यवाद, thank you very much हमारी वीडियो देखने के लिए, thank you so much.